हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, बात करेंगे डिजिटल एसेट्स की, वर्चुअल करेंसी की, जो कि India में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में दोस्तों ट्रेड होती है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होती है और बड़े दिनों से बहुत सारे यूट्यूबर्स और बहुत सारे ये टीवी एंकर्स आपको कह रहे थे कि crypto बैन होने जा रहा है। आप दोस्तों को सबको पता होगा कि मैंने उस वक्त भी वीडियोस बनाकर दोस्तों आपको इन्फॉर्म किया था कि ban on crypto currency is now not possible for any government in the world. अब यहाँ पर जो मेरे कहने का मतलब है दोस्तों, मैं अभी फॉर एग्जांपल बहुत सारे लोग ये समझ सकते हैं कि भाई चाइना में तो बैन हो गया, ये हो गया, वो हो गया। भाई चाइना में अगर बैन हुआ है तो उन्होंने अपना एक युआन जो है वो डिजिटल वो भी निकाल दिया है और वो आपको मतलब हम India और पाकिस्तान में या डिफरेंट जो हमारे कंट्रीज़ है वहाँ पर बैठकर ये सोच सकते हैं कि चाइना में बिल्कुल भी बैन हो चुका होगा, ये होगा, वो होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, वहाँ पर भी ट्रेड अभी तक जारी रह सकती है। वेल, अब अपने टॉपिक पर आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि मैं आपके साथ ये चीज़ें शेयर करूंगा, उसके बाद देखते हैं, मैं आपको यहाँ पर मतलब ये चीज़ें भी शेयर करूंगा कि आप यहाँ पर खुद देख सकें कि किस तरह जो है ना वो इस सिर्फ न्यूज़ की वजह से ही, मेरा अपना ये ख्याल है कि ये इस न्यूज़ का बड़ा यहाँ पर इम्पैक्ट पूरी crypto मार्केट पर हुआ है कि जो कुछ India में हो रहा है। मतलब आप लोग पता नहीं क्या सोच रहे हो, लेकिन मैं जो सोच रहा हूँ दोस्तों वो बहुत पॉजिटिव है, because आप देख सकते हैं बीटीसी की प्राइस पर इसका कितना असर हुआ है। मैं पूरी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा दोस्तों। बजट के सेशन में जो वहाँ पर स्पीच हुई है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले यहाँ पर ये दे, देख लें आपको जो मिल रहा है, ठीक है, thirty percent tax on income from digital assets, all you need to know. For example ये है कि भाई पूरी डिटेल यहाँ पर इस न्यूज़पेपर में दी हुई है कि जो है वो क्या कुछ हो सकता है। लेकिन एक चीज़ क्लियर हो गई दोस्तों कि टैक्स लगेगा और यहाँ पर दोस्तों बैन नहीं होने जा रहा। अब जो बातें थी, जो रूमर्स थे कि भाई यहाँ पर बैन होगा, तो ये चीज़ क्लियर हो गई, आपका माइंड क्लियर होगा कि भाई दोस्तों कुछ भी ऐसी बात नहीं है, कोई भी बैन नहीं हो रहा, परेशानी की कोई बात नहीं है। बहुत सारे लोगों ने पैसा निकाला। अच्छा, उस वक्त इस तरह आ, मुझे याद है कि ये कोई रात को ग्यारह बारह बजे इस तरह की न्यूज़ आई थी और अचानक से जो है ना वो इंडियन एक्सचेंजेस पर प्राइसेस गिरना शुरू हो गए, लोगों ने पैसे निकालना शुरू कर दिए, लॉस कर दिया अपना। बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट में मुझे कहा था कि यार हमने लॉस में जो है वो यहाँ पर अपने पैसे निकाल दिए हैं। लेकिन एक्चुअली दोस्तों what's happening behind all of this scene, मैं आपको यहाँ पर बजट सेशन की स्पीच में से कुछ चीज़ें जो है वो निकाल के दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं। मतलब ये पूरा जो है वो पीडीएफ मेरे पास पहुंचा हुआ है, मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। यहाँ पर वो पॉइंट जो एक्चुअली इससे रिलेटेड है, ये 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 पॉइंट आप यहाँ पर ज़रा देख लें।
There has been a phenomenal increase in the transaction in virtual digital asset. The magnitude and frequency of these transactions have made it imperative to provide for a specific tax regime. अब बात यह है कि मतलब जितनी ज़्यादा अब उसमें ट्रेड हो रही है या जितना ज़्यादा पैसा जो है वो यहाँ पर लग रहा है या जो है वो लोग कमा भी रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कोई भी गवर्नमेंट हो उसको अपने टैक्सेशन में लाने की दोस्तों कोशिश कर सकती है। अगर ऐसा कुछ है तो इसमें कुछ भी बुरा नहीं है, मतलब टैक्स तो ठीक है, मतलब हम पहले दिन से कह रहे थे कि भाई आप टैक्स लगाओ जितना भी लगाते हो, क्योंकि उससे दोस्तों मैच्योरिटी आती है। मतलब आप बिना किसी डर के, खौफ के और जो है ना वो टेरर के आप एक काम अपना करते हो, आपको पता होता है कि भाई हमें जो है ना वो यहाँ पर कोई पकड़ धकड़ नहीं होगी। अभी कुछ लोगों ने मुझे कमेंट में पूछा था कि यार ये नेपाल में लोगों को पुलिस ने पकड़ लिया है, ये कर दिया है, वो कर दिया है, ठीक है। और पाकिस्तान में इस तरह की बातें चल रही है, बांग्लादेश में जो है ना वो, वो भी इस तरह से है। लेकिन यहाँ पर India में आपको एक चीज़ कन्फर्म होगी कि भाई आपको कोई नहीं पकड़ेगा, ठीक। अब इसकी मैं डिटेल भी देता हूँ आपको, लेकिन थोड़ा बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। अब आपको ये डर नहीं रहा कि आपको पकड़ा जाएगा या ये है कि आपके पैसे चले जाएंगे, आपके बैंक अकाउंट्स जो है वो बंद हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर दोस्तों आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना पड़ेगा जो आपका प्रॉफिट होगा सिर्फ उससे। अब मेरी अपनी जो यहाँ पर मेरा अपना जो ओपिनियन है, मेरी अपनी जो राय है वो ये है कि थर्टी परसेंट टैक्स बहुत ज़्यादा है, इसको कम होना चाहिए। लेकिन जाहिर सी बात है अभी ये प्रपोजल आया है, ये चीज़ें आई हैं सामने, उसके बाद स्टडीज़ होंगी। और India ने और एल सल्वाडोर ने या कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं, मतलब India दुनिया के चंद जो कंट्रीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पर एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है, India उनमें से एक हो गया है कि India ने एक बहुत बड़ा कदम दोस्तों यहाँ पर उठा दिया है, एक स्टेप मतलब झंडा गाड़ दिया है, ये समझें पूरी दुनिया के लिए एक एग्जाम्पल कायम कर दिया है कि भाई ये कुछ कर सकते हैं हम। और India में दोस्तों जिस तरह से टेक्नोलॉजी को welcome किया जाता है, यहाँ पर भी वही एक एग्जाम्पल आया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो प्रपोज किया गया है वो मतलब यहाँ पर प्रपोजल आया है, I propose to provide that any income from transfer of any virtual digital asset shall be taxed at the rate of thirty percent. तो ये प्रपोजल है। अब इस प्रपोजल मतलब डिस्कशंस होंगे, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, मतलब और स्टडीज़ भी यहाँ पर हो सकती है। No deduction in respect of any expenditure or allowance shall be allowed while computing such income except cost of acquisition. Further loss from transfer of virtual digital assets can not be set off against any other income. तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं मुझे जो चीज़ समझ में आई है मैं अभी आपको बताता हूँ। वैसे इनका एक और भी ये जो मेमोरेंडम है दोस्तों, मैं इसको भी स्टडी करूंगा और फर्दर डिटेल्स भी मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगा। ये मतलब एक अलग चीज़ है अभी, ठीक है। ये फाइनेंशियल जो इनका मतलब मेमोरेंडम है वो अलग से है, मैं वो अलग से आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन यहाँ पर ये जो चीज़ मैं अभी आपको दिखा रहा था ये, तो इसमें यह है कि थर्टी परसेंट हो रहा है। इसमें यह कि भाई आपने फॉर एग्जांपल, अ, वन लाख रुपीस जो है वो crypto में इन्वेस्ट की है डिफरेंट crypto करेंसीज में। अब जहां से आपको प्रॉफिट हुआ, ठीक है, आपने एक करेंसी में फॉर एग्जांपल आपने बेबी डॉज में लगाए दस हज़ार रुपये, वहाँ से आपके दस हज़ार रुपये में से हो गए बीस हज़ार रुपये। अब बीस हज़ार रुपये में से आपका जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो दस हज़ार रुपये था, बाकी दस हज़ार रुपये आपका प्रॉफिट हो गया। अब उस प्रॉफिट में से आपको थर्टी परसेंट ये मतलब लगा रहे हैं टैक्स, तो आपने दस हज़ार कमाए भाई, उसमें से आप थर्टी परसेंट दे दो, ठीक है। बाकी दस हज़ार आपका इन्वेस्टेड अमाउंट और सात हज़ार कह लें फॉर एग्जांपल, वो आपका प्रॉफिट जो है वो आप निकाल सकते हो, लेकिन वो भी टैक्स आप तब दोगे जब आप निकालोगे। अगर वहीं पर पड़े रहेंगे फॉर द लॉन्ग टर्म आप होल्ड करके रखते हो तो कोई भी टैक्स नहीं है। आप उसको जब निकाल कर लेकर आओगे बैंक में तब आप पर वहाँ पर जो है वो टैक्स आपको देना पड़ेगा, ऐसा मुझे लगता है। अभी भी इन चीज़ों को कुछ यहाँ पर क्लियर होने की ज़रूरत है, मैं जो समझता हूँ और मेरा ख्याल है कि मैं भी आपको सही समझा पाया हूँ, तो ये इस तरह होगा। लेकिन एट द सेम टाइम जब आप एक लाख रुपए यहाँ पर लगा रहे थे तो नाइन्टी थाउजेंड आपने कुछ और करेंसीज में लगाए थे, वहाँ पर आप फॉर एग्जांपल लॉस में है या फिर ये है कि आप वहाँ पर बैलेंस में ही हैं, तो वहाँ पर आपको कोई भी दोस्तों टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल डिपेंड करता है कि आपने लगाए कितने और निकाले कितने। लगाए आपने एक लाख रुपए हैं और निकाले आपने एक लाख से ज़्यादा हैं तो फिर आप पर टैक्स लगेगा ना। लगाए आपने फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए और निकाले आपने नब्बे हज़ार रुपए तो भी आप पर कोई टैक्स नहीं होगा। दूसरी बात यहाँ पर दोस्तों ये डिस्कस की गई है भाई गिफ्ट्स वगैरह भी दिए जाते हैं तो वहाँ पर वन परसेंट टैक्स होगा, कुछ ज़्यादा जो है वो इस तरह से नहीं रखा जा रहा। लेकिन अभी भी इस चीज़ को और क्लियर होने की ज़रूरत है। और ये जो मैंने आपको कहा दोस्तों कि मैं इसको स्टडी करूँगा, ये जो फाइनेंशियल यहाँ पर बिल है, ये मेमोरेंडम है, इसको मैं और भी स्टडी करूँगा और इसकी डिटेल जो है वो मैं और भी आपके साथ शेयर करूंगा, ताकि ये यहाँ पर, क्योंकि मैं आप देख सकते हैं ये डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, लेकिन मैंने अभी तक इसको स्टडी नहीं किया। और जाहिर सी बात है मतलब मैं कोई चार्टर अकाउंटेंट भी नहीं हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी बात यह है कि ये थोड़ा लंबा भी है तो मुझे इसको स्टडी करना पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल जो है वो एक अच्छी न्यूज़ जो आई हुई है, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। बहुत सारे दोस्तों को ऑलरेडी मैं भी पता हो, लेकिन फिर भी ये होता है कि बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स जो हैं वो सही तरीके से न्यूज़ नहीं भी पहुंचा सकते और बहुत सारे दोस्त ऐसे होंगे जो कि वेट में होंगे कि भाई एजाज भाई इस पर कब वीडियो बना रहे हैं और वो क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर। तो मैंने सोचा इसको, इसके बारे में आपको ज़रूर दोस्तों इन्फॉर्म कर दूँ। अब मैं आपको लेकर यहाँ पर दोस्तों आया हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं बिटकॉइन की प्राइस जो है वो थर्टी एट थाउजेंड से मतलब राउंड अबाउट जो है वो थर्टी नाइन थाउजेंड को टच करने लग गई है। और Ethereum की प्राइस में भी इंक्रीजमेंट हमें नज़र आती है। शिबा की प्राइस को देखते हैं तो वो भी मतलब सिक्स पॉइंट समथिंग उसकी प्राइस भी इंक्रीज हो गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस में हमें जो है ना वो एक अप ट्रेंड नज़र आता है। बिटकॉइन में भी बिल्कुल ऐसा ही है, फोर पॉइंट नाइन्टी परसेंट यहाँ पर इसमें अप ट्रेंड हमें नज़र आया है और Ethereum भी इसी तरह से बिहेव कुछ कर रहा है। तो ओवरऑल crypto मार्केट को देखें तो आप, आपको जो है ना वो ये ग्रीन मोड में नज़र आती है। लूना की प्राइस दोस्तों वैसे बहुत ज़्यादा गिरी हुई थी, इस वजह से मतलब यहाँ पर आपको ये कैंडल में ये जो लाइन है ये रेड नज़र आ रही है। वैसे इसकी प्राइस भी हम देख रहे थे तो रात को जो है वो 49 डॉलर थी, लेकिन इस वक्त इसकी प्राइस 53 डॉलर और समथिंग जो है वो यहाँ पर हो चुकी है। तो I think क्योंकि India एक बहुत बड़ा कंट्री है जहाँ से बड़ी इन्वेस्टमेंट आती है यहाँ पर, तो India से आने वाली जो न्यूज़ है उनका असर भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा दोस्तों होता है। आने वाले दिनों में इसी तरह की बहुत सारी अच्छी न्यूज़ जो है वो डिफरेंट कंट्रीज से अगर आती हैं, India के इस एग्जाम्पल को अगर बाकी कंट्रीज भी दोस्तों मतलब इसी स्टेप्स पर चलते हैं और इसी तरह के लॉज अगर बनाते हैं, बजाय इसके कि वो बैन की बातें करें। फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली जो है वो पाकिस्तान के अंदर भी इस तरह की बातें चल रही थी और पता नहीं एफ आई ए ये वो इस तरह की बातें कर रहे थे, कोर्ट्स के डिसीजन आ गए कि भाई हम नहीं कर सकते ये वो। तो अगर इस एग्जाम्पल को सामने रखकर बांग्लादेश भी हो गया या पाकिस्तान भी हो गया, उस, उसके बाद नेपाल हो गया, ये हमारे जितने भी कंट्रीज़ हैं थर्ड वर्ल्ड के, अगर ये मतलब India के इस एग्जाम्पल को सामने रख के और अपना यहाँ पर काम शुरू करें और अपनी स्टडीज़ शुरू करें, तो मेरा ये ख्याल है कि इस इंडस्ट्री को जिसका ताल्लुक फ्यूचर के साथ है, क्योंकि मेटावर्स हो गया, वेब थ्री हो गया, या इंटरनेट के बगैर अब नेक्स्ट जो आने वाली दुनिया है उसका चलना पॉसिबल भी नहीं है, ठीक है। और इंटरनेट पर आप जो है वो ये पेपर करेंसी ट्रांजैक्ट नहीं कर सकते, वहां पर जो ट्रांजैक्शन हो सकती है पॉसिबल सिर्फ ये है कि वो डिजिटल एसेट ही होगा, ठीक है। उसकी फार्म के पीछे आप अपनी करेंसी रखें या फिर बिटकॉइन को रखें या शिबा इनु को रखें, ये अलग बात है, लेकिन एसेट डिजिटल ही जो है वो दोस्तों ट्रांजैक्ट हो सकता है। इन सारी चीज़ों को समझकर गवर्नमेंट्स अगर अपना काम करें और स्टडीज़ करें और फ्यूचर को देखें, आने वाले 10, 15, 20 सालों में क्या कुछ हो सकता है, इंटरनेट क्या मतलब कैसा इंटरनेट होगा, किस तरह की ट्रांजैक्शंस होंगी, किस तरह से बिजनेस चल रहा होगा इंटरनेट पर, इस वक्त कितने लोग इंटरनेट को यूज़ करते हैं और आने वाले 10 सालों में कितने ज़्यादा लोग इस चीज़ को अडॉप्ट कर चुके होंगे, ठीक है। फिर प्ले टू अर्न गेम्स में से कितना जो है वो लोगों को मिल रहा होगा, हमारे कंट्रीज़ के लोग जो है वो कितना अर्न कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को मिलाकर। फॉर एग्जांपल यहाँ पर पैसा कोई खैरात में नहीं बट रहा, लेकिन हर कंपनी या हर गेम या जो भी प्रोजेक्ट आते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर खुद कमाते हैं, ठीक है। वो मतलब क्या करते हैं कि वो चाहते हैं भाई हम वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा अगर इंटरनेट पर टाइम दे रहे हैं तो हम उनकी वेबसाइट पर टाइम दें, ठीक है, तो वहाँ से उनको अर्निंग होती है, उसमें से कुछ हिस्सा आपको मिलता है, ठीक। एक्सी इन्फिनिटी को ले लें, एक्सी इन्फिनिटी के यूज़र बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ से उनकी जो अर्निंग होती है, प्रोजेक्ट में पैसे लगते हैं, वहाँ से आपको जो है वो प्रॉफिट मिल जाता है। तो अगर India के ज़्यादा लोग इंटरनेट को टाइम दे रहे होंगे, टेक्नोलॉजी को टाइम दे रहे होंगे, तो वो अर्निंग भी कर रहे होंगे। अल्टीमेटली उस अर्निंग का एक हिस्सा गवर्नमेंट के पास जाएगा, एक हिस्सा जो है वो पब्लिक के पास जाएगा। पब्लिक के पास पैसा आएगा तो गवर्नमेंट भी खुश होगी और गवर्नमेंट के लिए परेशानी की क्या बात है। यहाँ पर बिल्कुल पाकिस्तान को इसी तरह एग्जाम्पल में हम ले सकते हैं। तो आने वाले दिनों में क्या बिजनेस विदाउट इंटरनेट पॉसिबल होगा? नो। तो आप लोगों को इंटरनेट से दूर कैसे रख सकते हैं, प्ले टू अर्न से दूर कैसे रख सकते हैं, वेब थ्री से दूर कैसे रखते हैं, आप मेटावर्स से दूर कैसे रख सकते हैं, ठीक है, ऑनलाइन बिजनेसेस से कैसे दूर रख सकते हैं, फ्री लॉन्चिंग से दूर कैसे रख सकते हैं। जब ये सब कुछ पॉसिबल नहीं है आपके लिए तो डिजिटल एसेट्स को, वर्चुअल करेंसी को या बिटकॉइन को या शिबा इनू को बैन करना आपके लिए पॉसिबल किस तरह हो सकता है? The only possible solution for you is कि आप इसके ऊपर अपने लॉज लेकर आओ, आप टैक्सेशन का सिस्टम बनाओ। इसमें लोगों का रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो है यहाँ पर, मतलब आप कितना रिस्क लेते हैं, कितना रिवार्ड लेते हैं, अ, क्या परसेंटेज होती है ओवरऑल कुल मिलाकर एक दो तीन चार साल में आपके प्रॉफिट्स की, ठीक है, उसको स्टडी किया जाए लोगों को कि भाई कितना प्रॉफिट मतलब बड़ी-बड़ी कंपनीज, अ, जो है वो बनाती हैं, या एक रिटेल ट्रेडर जो है वो आम आदमी जो है वो कितना प्रॉफिट यहाँ पर दोस्तों बनाता है। उसके बाद जो है वो डिसीशंस लिए जाएं आहिस्ता आहिस्ता करके। मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट्स के ये जो लॉज हैं, जो अभी फॉर एग्जांपल थर्टी परसेंट यहाँ पर टैक्स लगा है, ये भी मैच्योर होंगे, crypto मार्केट भी मैच्योर होगा और चीज़ें जो है वो अपने सही रास्ते पर आएंगी और सही मंजिल की तरफ जाएंगी। I hope so कि दोस्तों आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।